इसमें हम coherence length, coherence time, purity coefficient से related numericals सोल करेंगे, शुरू करते हैं पहला numerical लेते हैं किसी इस रोज से उस सजित प्रकास की तरंग देर थी 6000 एंग स्ट्रॉम तथा संबत्ता काल 10 एस पर माइनस 10 सेकंड है इसके लिए ज्याद करो संबत्ता लंबाई, स्पेक्टर में रेखा की चोड़ाई, सजिता गुणा Q तो यहां क्या क्या दिया हुआ है देखें, यहां दिया हुआ है कि जो wavelength है लेंड़ा, वो 6000 एंग स्ट्रॉम है इसका मतलब यह है, 6 into 10 एस पर माइनस 7 मीटर इसके लावा, यहां दिया हुआ है, light emitted from the source 10 एस पर माइनस 10 सेकंड इसका दिख कोहरेंस टाइम, तो यह तो wavelength है और दूसरी चीज़ जो दिये हुए है, वो है कोहरेंस टाइम तो, तो इक्वल टू 10 एस पर माइनस 10 सेकंड, अब पहले हमें निकालना है पहली चीज़ क्या है, यह है coherence length, coherence length का मतलब L, L इक्वल टू था C into तो, C कितना है, 3 into 10 एस पर 8, तो कितना है, यह 10 एस पर माइनस 10 इसका मतलब यह हुआ, 3 into 10 एस पर माइनस 2 मीटर, यह कह सकते हैं, 3 cm, यह उसकी coherence length हुई दूसरा क्या निकालना है, दूसरा आपको निकालना है, width of spectral line width of spectral line, इसका मतलब यह निकालना है, आपको delta lambda, अब delta lambda होता है delta lambda equal to lambda square upon L, equal to 6 into 10 एस पर माइनस 7, into 6 into 10 एस पर माइनस 7, upon 3 into 10 एस पर माइनस 2, 3 to 6, ते वह बाद 12, into 10 एस पर माइनस 12, यह हो जाता है, 0.12 angstrom, तीसरी चीज़ निकालना है हमे, purity coefficient, purity coefficient क्यों कितना होता है, lambda upon delta lambda, lambda कितना है, lambda है, 6 into 10 एस पर माइनस 7, यह है 0.12 into 10 एस पर माइनस 10, ते हो जाता है, 6000 upon 0.12, ते यह हो जाता है, equal to 6000 into 100 upon 12, 12, 5 जा, इसका मतलब है, 5 into 10 एस पर 4, यह कह सकता हूँ, इसका order है, 10 एस पर 5, तो purity coefficient होता है, 10 एस पर 5, दूसरा numerical लेते हैं, sodium रेखा जिसकी तरंग देर दिया, 5, 8, 9, 0 एंग स्ट्रों में का फहलाव 0.0194 एंग स्ट्रों में, गर्णा करो संबत्ता लंबाई आवरत्ती के पदों में, स्पेक्टर में रेखा की चुड़ाई, sodium line has wavelength 5, 8, 9, 0 एंग स्ट्रों, and spread equal to 0.0194 एंग स्ट्रों, calculate coherence length width of spectrum line in terms of frequency, इसमें क्या क्या दिया हुआ है, इसमें दिया हुआ है, wavelength lambda equal to 5, 8, 9, 0 एंग स्ट्रों, equal to 5, 8, 9, 0 into 10 पर माइनस 10 मीटर, इसके लावा फहलाव, फहलाव का मतलब डेल्टा लेंब्डा दिया हुआ है, कितना 0.0194 एंग स्ट्रों, या 0.0194 into 10 पर माइनस 10 मीटर, क्या-क्या निकालना है, संबत्ता लंबाई, या कह सकते हैं, पहले case में निकालना है, L, L equal to lambda square upon delta lambda, इसमें value put करते हैं, तो lambda square है, 5, 8, 9, 0 into 10 पर माइनस 10, into 5, 8, 9, 0 into 10 पर माइनस 10, upon 0.0194 into 10 पर माइनस 10, तो इससे calculate करते हैं, calculator से, इसकी value हो जाती है, 0.179 मीटर, दूसरा इसमें calculate करना है, width of spectral line in terms of frequency, या कह सकते हैं, delta new निकालना है, एक relation है, tau delta new equal to 1, तो delta new हो जाएगा, 1 upon tau, या कह सकते हैं, दूसरा relation एक हो रहा है, L equal to C into tau, तो tau कितना हो जाता है, L upon C, या कह सकते हैं, ये value हो जाएगा, आपके C upon L, C कितना है, 3 into 10 पर 8, L कितना है, L भी निकाला है, 0.179 मीटर, तो ये इससे हो जाता है, delta new की value इससे आ जाती है, 1.68 into 10 पर 9 हर्ट्स, तीसरा नुमेरिकल लेते हैं, sodium D2 line, L equal to 5890 angstrom की संबत्ता लंबाई 2.5 cm है, घर ना करो, इस्पेक्टर में रेखा की, आर्थ चोड़ाई, इस्पेक्टर में रेखा की सुदुदा, coherence length of sodium D2 line, L equal to 5890 angstrom is 2.5 cm, calculate half width of spectre line and purity of spectre line, तो क्या क्या दिया हुआ है, इसमें दिया हुआ है, lambda equal to 5890 angstrom equal to 5890 into 10 पर माइनस 10 मीटर, संबत्ता लंबा या कह सकते हैं, coherence length, coherence length L equal to the hour 2.5 cm equal to 2.5 into 10 पर माइनस 2 मीटर, क्या निकालना है, पहल निकालना है, इस्पेक्टर में रेखा की अर्थ चोड़ा, इसमें बन्तों half width थी, या कह सकते, delta lambda में निकालना है, यह हमारे पास relation है, वो है L equal to lambda square upon delta lambda, तो delta lambda इस से हो जाता है, lambda square upon L, lambda कितना है, lambda है 5, 8, 9, 0 into 10 पर माइनस 10 का square upon L, L कितना है, 2.5 into 10 पर माइनस 2, इसे हम calculate करते हैं, यह हो जाता है, 13.8 into 10 पर माइनस 12, या 0.138 into 10 पर माइनस 10, या कह सकते हैं, 0.138, angstrom delta lambda की value हो जाती है, दूसरी चीज़ जो हमें निकाल ली है, वो है purity of spectral line, या कह सकते हैं Q, की होता है, कितना lambda upon delta lambda, तो यह हो जाता है, 5, 8, 9, 0 angstrom या into 10 पर माइनस 10, और दूसरा, 0.138 into 10 पर माइनस 10, तो इसे divide करते हैं, तो यह आ जाता है, 42, 6, 8, 1, या कह सकते हैं, 4.2 into 10 पर 4, order हम कहेंगे तो यह 10 पर 5 order का आ जाता है, यह क्या है, purity of spectral line,